अमवाला में सर्वजमाज जागरित मंच ने डॉक्टर भीम राव अमिडगर जैंती समाहरों को किसान मजदूर एकता सम्मेलन के रूप में मनाया इस मौके पर भाकियों के प्रदेश अध्यक्ष गुर्णाम चडूनी ने सरकार के खिलाफ हुंकार भरी चडूनी ने मंच से सभी वरगों के लोगों को किसान आंदोलन का समर्थन वा सहयूग देने की अपील की और कहा कि ये सरकार किसानों वा मजदूरों का बारी-बारी से दमन वा शोशन कर रही है जिसका हमें मिलजूल कर विरुद करना है जो देश में शोशित लोग हैं वो एक मंच पे आके और उन लोगों के विरुद लड़ें जो हमारा शोशन कर रहे हैं जो जिनों ने पूरा देश लूट खाया है तो यहाँ पे आज हम आये थे और जो आज का अंदोलन चल रहा है वो भी सभी का अंदोलन है मुक्यवल किसान अंदोलन नहीं है और उसमें किसान, मजदूर, दुकान वाले सभी भाई उसको मिलके लड़ेंगे कोर्णा के सवाल पर चडूनी ने कहा कि अगर सरकार वाकई में किसानों के चिंता करती है तो जल्द अपने खानूनों को वापस ले ताकि किसान अपने घर चले जाए चडूनी ने फिलाल कोर्णा को देखते हुए संसद कूछ स्थगित करने की भी बात कही करोना को किसाने है और हम करोना में बहुंस करेंगे अगर सरकार को चंता है करोना की और कोई किसानों की बात माप ले और hasta करोन वापिस ऐregation को घर संसत्थ-क्श कि देश का बुद्धी जी भी लोग यह कहेगा ऐसे देश को बदनाम करेंगे जैसे मुसलमानों को बदनाम कर दिया तो यह यह अंदोलन तब तक चलेगा जब हम जीत नहीं जाते वहीं पे बैठेंगे और अगले प्रोग्राम हमारे लगतार मनते रहेंगे देखी वैक्सिन जो लगवाना चाहेगा उसको रुकेंगे नहीं लेकिन जबरदस्ती नहीं लगवाने देंगे और टेस्टिंग नहीं करवाने देंगे तेस्टिंग के नाम पे करने पर गुर्णाम चडूनी ने तो साफ कह दिया है कि जो किसान अपनी मर्जी से वैक्सीन लगवाना चाहता है वो लगवा सकता है लेकिन हम सरकार को किसी भी किसान का कोर्णा टेस्ट नहीं करन देंगे क्योंकि सरकार टेस्टिंग की नाम पर किसान आंदोलन खत्म कर अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद